कृष्णा दोस्तों, आप लोग टाइटल देख के तो समझ ही गए रहेंगे कि मैं किस विषय पे बात करने वाला हूँ। हाँ दोस्तों, ये मैं बात करने वाला हूँ श्रीमद् भागवत पुराण की। दोस्तों, भगवत गीता के दूसरे अध्याय के अड़तीसवें श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद जी श्रीमद् भागवत के एक श्लोक का वर्णन करते हैं। दोस्तों, ये है ग्यारहवें स्कंद के पाँचवें अध्याय के इकतालीसवें श्लोक का वर्णन है। इसमें कहा गया है, पहले मैं संस्कृत पढ़ूँगा, फिर मैं इसका हिंदी अनुवाद और इसको मैं समझाऊँगा। दोस्तों, इस श्लोक का अर्थ है, अपने श्लोक इस प्रकार है देव ऋषि भूताप इंद्रनाम पित्राणाम न किं करो नाम ऋणी च राजना सर्वात्मना यह शरणम शरण्यम गतो मुकुंदम परिहर्त कर्तव्यम। तो कहते हैं कि जि, जिन्होंने सब कुछ त्याग कर, समस्त कार्यों को त्याग कर, जिन्होंने मुकुंद भगवान श्री कृष्ण की शरण शरण ग्रहण कर ली है हाँ भगवान गीता कहते हैं ना कि सर्वधर्मान प्रत्यज माम एकम शरणम व्रज हम तम सर्व पापेभ्यो मोक्ष समासुच कि सर्व सभी धर्मों को, सभी कार्यों को त्याग कर तुम अगर मेरी शरण लोगे तो मैं तुम्हें सारे पापों से मुक्त कर दूँगा। उसी प्रकार यहाँ पे कहता है कि सर्वात्मना ये शरणम शरणम गतो मुकुंदम परिहर्त कर्तव्यम। तो कहते हैं कि जो व्यक्ति सारे कार्यों का त्याग कर मुकुंद श्री कृष्ण की शरण शरण ग्रहण कर लेता है, ऐसा व्यक्ति किसी के लिए भी ऋणी और किसी का कृतज्ञ नहीं रहता। किसी का ऋणी किसी कर, किसी का भी कृतज्ञ नहीं होता, चाहे वो देवता हो, चाहे साधु हो, चाहे सामान्य जन हो, चाहे कोई मतलब मानव जाति में कोई भी हो, चाहे यहाँ तक कि पितरगण ही क्यों ना हो, वो किसी के लिए भी जिम्मेदार नहीं रहता। ठीक है, तो यहाँ पे ये भगवान बताते हैं कि जो व्यक्ति भगवान श्री कृष्ण का शरण ग्रहण कर लिया है वो किसी का ऋणी नहीं रहता। तो इसका मतलब कि मतलब वो कुछ संसार में कोई कार्य नहीं करेगा, किसी के लिए प्रति कोई जिम्मेदारी नहीं रहेगी उसकी, ऐसा नहीं है। देखिए, इसका तात्पर्य ये है कि अगर आप भगवान श्री कृष्ण का शरण ग्रहण कर लेते हैं तो आपके ऊपर जो लाइबिलिटीज़ है, कहते हैं ना, हम सबको एक कर्म के बंधन से हम लोग बंधे रहते हैं और जब तक हम उस कर्म के बंधन से छुटकारा नहीं पाते तब तक हमें संसार में आना होता है। और लेकिन लेकिन अगर हम लोग भगवान श्री कृष्ण की शरण ग्रहण कर लेते हैं तो हम किसी के ऋणी नहीं रहेंगे, किसी के कृतज्ञ नहीं रहेंगे और फिर हमको संसार में नहीं आना होगा। लेकिन जब तक हम संसार में हैं तब तक हमको कैसा रहना है, तो भगवान यहाँ पे भगवद गीता के दूसरे अध्याय के अड़तीसवें श्लोक में कहते हैं, सुखे दुखे समीकृत्वा लाभा लाभो जया जयो तथा युद्धाय युध्यस्व नैवं पापम अवाम्भसी। कहते हैं कि चाहे सुख हो या दुख, हानि या लाभ, जय या पराजय, हाँ, के विचार किए बिना युद्ध करने, युद्ध के लिए युद्ध करो। मतलब युद्ध तुम्हें करना है मतलब अपने जीवन को यापन करने के लिए हमें कुछ ना कुछ तो करना ही है, हमें खाना तो पड़ेगा ही, हमें सोना तो पड़ेगा ही, हमें कुछ कमाना तो पड़ेगा ही। लेकिन इसमें जो भी हम कार्य करते हैं सिर्फ़ करने के लिए करना चाहिए, ना कि उस पर कोई हानि, लाभ, विजय, पराजय हाँ इसका विजय, इसका विचार किए बिना हमें काम करने के लिए करना चाहिए, जिससे कि हमारा शरीर निर्वाह हो। अधिकांश समय जो है हमारा मन जो है भगवान श्री कृष्ण की भक्ति और उनके नामों का जप और उनके प्रति जो हमारी शरणागति है उसको बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। और उसका सबसे सरल मतलब उपाय है भगवान के नामों का जप और उनकी मतलब भगवान के जो उपदेश हैं उसको पढ़ना, जैसे श्रीमद् भगवत गीता, ये भगवान के डायरेक्ट इंस्ट्रक्शंस हैं जिसे हमें पढ़ना चाहिए। और जो लोग भी इस प्रकार से कार्य करते हैं उनको कोई पाप नावम नैवम पापम अवाम्भसी, उसको कभी कोई पाप नहीं लगता है। ठीक है दोस्तों, तो ये मेरा आज का भगवत गीता का श्लोक था। अगर आपको अच्छा लगा तो कृपया मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, thank you.